Fluffy, एक छोटा सा प्यारा सा बिल्ली का बच्चा, एक मोमो की दुकान के बाहर बैठा था। उसकी आँखें बड़ी बड़ी और चमकदार थी। वह भाप निकलते बाँस के डिब्बों को देख रहा था। मोमो की महक से उसका दिल मचल उठा। वह मोमो खाना चाहता था, लेकिन उसके पास पैसे नहीं थे। Fluffy का पेट जोर से गुड़गुड़ाया। तभी उसने देखा कि मोमो वाला थोड़ी देर के लिए दुकान से दूर जा रहा है। उसका दिल तेजी से धड़कने लगा। क्या यह सही मौका था कि वह एक मोमो चुपके से ले ले? वह धीरे धीरे आगे बढ़ा, पर जैसे ही वह मोमो छूने वाला था, मोमो वाला वापस आ गया। Fluffy जल्दी से एक डिब्बे के पीछे छिप गया। उसने सुना कि दो कबूतर आपस में फुसफुसा रहे थे। वे एक सुनसान गली में पड़े एक पुराने मोमो के ठेले के बारे में बात कर रहे थे। Fluffy का दिल धड़क उठा। क्या यह सच हो सकता है? वह तुरंत उस गली की ओर भागा। गली के अंत में Fluffy को वह ठेला मिल गया। लेकिन कुछ अजीब था, ठेले पर कोई मोमो नहीं थे। बस एक पुर्ची रखी थी। उस पर लिखा था, पहेली सुलझाओ और तुम्हारी ख्वाहिश पूरी होगी। Fluffy ने ध्यान से पढ़ना शुरू किया। पहेली थी, मेरे अंदर कई तरह की भराई है, पर मैं खुद खाली हूँ। मैं क्या हूँ? तभी वह कबूतर फिर से वहाँ आ गए। जवाब पास ही है, वे बोले। Fluffy को अचानक समझ में आया, जवाब मोमो है। जैसे ही उसने धीरे से मोमो कहा, ठेला अचानक मोमोज से भर गया।